ओम नमस्षिवाय मैं हूँ स्क्राजर केम सिन और मैं अपने से योटुब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं सबसे पहले तो कल का जो मैंने वीडियो पोस्ट किया था उस वीडियो में कई लोगों ने पूरा वीडियो तो सुना नहीं और कमेंट बॉक्स पर एक के बाद एक कमेंट उन्होंने करना इस्टार्ट कर दिया कि डेट एक्स्टेंड कर रहे हैं डेट एक्स्टेंड कहां हो रहा है कल के वीडियो में भी यह बताया गया था कि कोविड नाइंटीन की तुल मोनी की जो डेट बता रहा बताय गया था वो राहू केतु के राशी परिवर्तन के साथ ही यह खतम होगा और यह पहले भी आपको बताया चुका हर वीडियो में मैंने यही बताया है कि 30 जून तक विदेशों में लगबग इसके मामले बढ़ेंगे और विशेस रूप से य तब यह पहले कभी भी कोई महामारी खतम होगी उससे पहले तो इसको इसको सलोडाउन होगा तब ही तो यह खतम होगी ऐसा थोड़ी ना होगा कि एक ही दिन में 11 सप्टेमबर को बोल दिया गया ओर 11 सप्टेमबर को एग्जैक्ली सारी बीमारिया बंद हो जाएंगे ऐसा ही होता है यह बहुत ही स्लो प्रोसेस है और स्लो प्रोसेस का सबसे पहले तो आप पूरे वीडियो सुना कीजिए उसके बाद कमेंट बॉक्स में लिखा कीजिए पहली बात दूसरी बात जैसा कि मैंने बताया था पूर्वी देशों से कुछ अच्छे समाचार आने लगेंग चार मही तक का जो डेट होगा इसमें यह बीमारी धीरे-धीरे कम होती जाएगी और इसकी सुरुवात पूर्वी देशों से स्टार्ट होगी जैसे ऑस्ट्रेलिया तो ऑस्ट्रेलिया का भी डाइग्राम देखिए मैं यहां पर दिखा रहा हूं और वर्ड मीटर इंफो से इसको मैंने डेटा कलेक्ट किया आप वहाँ पर भी जाकर इसको चेक कर सकते हैं तो आप देखिए डे बाई डे ऑस्ट्रेलिया में इसके केस कम हो रहे हैं और सबसे जाधा रिकवरी अगर किसी देश में हुई है तो वो ऑस्ट्रेलिया में हुई है लगवक 60% लोग कम हो रही है पूर्वी देशों में दूसरे देश की बात किया जाए तो थाइलेंड की बात किया जाए तो थाइलेंड में भी यह ग्राफ आपको दिखा रहा हूं यहां पर भी डेटा डे बाई डे कम हो रहा है और पूर्वी राज्यों में इसका प्रकोब अब यह कम होना स्टार्ट हो गया जैसा कि मैंने प्रेडिक्षन किया गया था इसके अलवा होंग कॉंग का भी आप डेटा देखिए होंग कॉंग में भी ये केस दीरे-दीरे कम होता जा रहा है और डे बाइडे इसके संक्रमड जो है वो कम होते जा रहे हैं अब वो टाइम आ गया है जब सूर्य उच्च का हो रहा है और सूर्य उच्च का होते होते जैसे ही 10 डिगरी तक ये उच्च के रहेंगे ये निश्चित रूप से पूर्वी देशों में इसका प्रवकोप जो होगा धीरे-धीरे कम होगा और 4 मही तक का मैंने डे डिटधी हैं और 17 मही तक मैh पुना रिपीट कर दो 17 मही तक मैंने डेट दिया है जिसमें महमारी बहुत कि से कम हो जाएगी रिकवरी फास्ट होने लगेगी और 30 जून का डेट है विदेशों के लिए एफरिका और एमेरिका के लिए जहां पर रिकवरी फास्ट होना स्टार्ट हो जाएगी इसके अलाबा और भी कई देशों के डेटा मैं आप लोगों को यहां पर डिस्प्ले में दिखा रहा हूँ जैसे की आप यहाँ पर देख सकते हैं सिंगापूर का डेटा day by day इसमें संक्रमित होने वाले लोगों की संख्या कम होते जा रही है नौर्वेय में यह संक्रम होते जा रही है नुजिलेंड में यह डेटा आगहर आप देखिएगा display में भी मैंसे लिए एक-एक कर के सभी को पर रहा हूं इसमें यह कम होती जा रही है तो यह спокой notebooks की पूर्वी देशों में यह संख्या कम होती जा रही है और जो कि मैंने बोला था कि अब अच्छी कबर आएध मैंने टॉपिक का नाम ही लिखा था वेट करूँगा 25 अपरेल तक जो भारत की जनम कुंड़ी है उसके इसाब से 10 डिगरी तक सूर्य उपरम उच्छी के रहेंगे और उसी टाइन तक इसका प्रबाव कम होता रहेगा तो दो बाते मैंने यहाँ पर क्लियर कर दिया कि मैं किसी प्रकार के डेटा में किसी प्रकार सक्त हो रही है इसलिए मैं आकर यहाँ पर आज डेटा के थुरू यहां पर बताना चाहता हूं कि यह पूर्वी देशों में इसका संक्रमण दीरे-दीरे कम हो रहा और डे बाई-डे यह संक्रमण आपको देखने में मिलेगा कि यह कम होता जा रहा है तो एक खुशी की बा अधना करने से यह जो महामारी है यह जल्दी-जल्दी कम होती जाएगी और विश्णु जी की कृपा के कारण ही यह बिमारी सही होगी जो कि मैं चेक किया हूं अपने सारे डेटा में और यहां पर कमेंड बॉक्स में जरूर आपको यहां पर अपनी प्रतिक्रिया में जरूर कियम से ना, ओम नमस्षिवां